मैं जान गई।
हेलो फ्रेंड्स, आज का अपना टॉपिक है coral reefs, प्रवाल भित्तियाँ, जिसे मूंगा भी कहा जाता है। तो हम शुरू करते हैं कि कॉरल क्या होते हैं। कॉरल जो है एक प्रकार के एनिमल्स होते हैं जो फाइलम सीलेंट्रेट्स के, फाइलम सीलेंट्रेट्स या फाइलम सीलेंट्रेट्स या हम कह सकते हैं निडेरिया के जो हैं सदस्य होते हैं। और निडेरिया में भी कौन सी क्लास, एंथोजोआ के सदस्य होते हैं। मुख्यतः प्रवाल या कॉरल जो है वो एंथोजोआ के सदस्य होते हैं। ये जो एनिमल्स हैं ये अपने चारों तरफ कैल्शियम कार्बोनेट का कंकाल बनाते हैं और यह एकल या निवाही पॉलिप एनिमल्स होते हैं। पॉलिप मतलब स्थानबद्ध है, ठीक है। तो हम शॉर्ट में क्या कह सकते हैं, coral reef जो है ये कॉरल से बनी होती हैं। और कॉरल क्या है, सील-, फाइलम सीलेंट्रेटा में क्लास, स्पेशली क्लास एंथोजोआ के पॉलिप एनिमल्स जो अपने चारों तरफ कैल्शियम कार्बोनेट का कंकाल बनाते हैं और कुछ सदस्य इनके हाइड्रोजोआ के भी होते हैं। अब हम लेते हैं इसमें ये जो पॉलिप्स हैं ये लाखों करोड़ों की संख्या में एक समूह में रहते हैं और मरने के बाद इनके बाहर का जो कैल्शियम कार्बोनेट का कंकाल है वो कठोर हो जाता है और इन्हीं के ऊपर नए पॉलिप बनते रहते हैं, क्योंकि ये स्थानबद्ध होते हैं तो इन्हीं के ऊपर नए पॉलिप बनते रहते हैं और इस तरह से चूने के पहाड़ जैसी संरचना बन जाती है। और इसी चूने के पहाड़ जैसी संरचना को जो कॉरल के द्वारा बनाई जाती है इसे क्या कहते हैं, coral reef या प्रवाल भित्ति। प्रवाल भित्ति जो है यह समुद्र में, समुद्र की गहराई में जहाँ ये पाई जाती है तो यह एक विशेष अट्रैक्टिव पॉइंट होता है सैलानियों का, टूरिस्ट का, इसको देखने के लिए, ठीक है। coral रीफ्स जो है वो कलर्ड होती हैं और ये जो कलर है coral reef का, ये इनके, इनमें जो प्लांट्स पाए जाते हैं खासतौर से जू एंथिडिया, जू एंथिलिया, एल्गी और सी ग्रासेस जो इनमें पाए जाते हैं कॉरल में, तो इनके कारण इनका कलर होता है। नहीं तो कॉरल अपने आप में क्या होते हैं, या तो ब्राउन कलर के होते हैं या ट्रांसपेरेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम इसका व्यू देखते हैं तो बहुत ही कलरफ्यू, कलरफुल व्यू लगता है इसमें, ठीक है। तो इसका जो कलर है, this colour is because of the sea grasses, sea weeds, algae या खासतौर से जू जेंथिलिया जो एल्गी होते हैं, इनके कारण इनका कलर होता है।
और जो है ये जो प्लांट्स हैं, समुद्री जो प्लांट्स हैं, ये कॉरल के कॉरल के सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहते हैं, सहजीवी रिलेशनशिप में ये रहते हैं, ठीक है। अब हम लेते हैं कॉरल, जो coral reef का निर्माण करते हैं वो समुद्र में कहाँ पाए जाते हैं। तो इसके लिए क्या आता है, उनके लिए छिछला या गर्म पानी आवश्यक है। तो ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए होता है 20 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस तक। अगर 20 डिग्री से कम, 20 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान है तो वहाँ पर कॉरल डेवलप नहीं कर पाते हैं, और 30 से ज़्यादा अगर टेम्परेचर है तो वहाँ भी कॉरल डेवलप नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और डेप्थ कितनी गहराई तक होंगे, ये उतनी गहराई तक ही पाए जाएँगे जहाँ तक सनलाइट पहुँचती है। क्यों? क्योंकि हमने बताया they are in symbiotic relationship with sea weeds, ठीक है। तो सी वीड्स जो है उनको फोटोसिंथेसिस करना है, तो जो है जहाँ तक सूरज की किरणें गहराई तक पहुँच सकती हैं, जहाँ फोटोसिंथेसिस पॉसिबल हो सकता है, वहाँ तक ही ये जो है बनते हैं या पाए जाते हैं कॉरल। और इनके लिए पानी कैसा होना चाहिए? क्लियर वाटर होना चाहिए। अगर पानी गंदा होगा या इस तरह का पानी होगा कि प्रकाश की किरणें वहाँ तक नहीं पहुँचेंगी, तो इनके सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में पाए जाने वाले जो प्लांट्स हैं वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएँगे, और वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएँगे तो कॉरल भी सर्वाइव नहीं कर पाएँगे, ठीक है। अब हम लेते हैं इसमें डेफिनेशन ऑफ coral reef, यानी प्रवाल भित्तियाँ क्या होती हैं। डेफिनेशन जो है टी डब्ल्यू वॉगन ने 1917 में दी, वो एक डेफिनेशन हम याद कर लेते हैं यहाँ पर। प्रवाल भित्ति मुख्य रूप से चूने के पत्थर का एक टीला या छोटी पहाड़ी है। हम इमेजिन करें ये चूने का पत्थर है या टीला है या छोटी पहाड़ी है। ये चूना कहाँ से आया? कैल्शियम कार्बोनेट का कंकाल जो इन एनिमल्स के द्वारा सिक्रेट किया जाता है अपने चारों तरफ वो, ठीक है। और ये पहाड़ी बन गई इससे, जिसके ऊपर की सतह समुद्र की सतह के समीप है। तो इसके ऊपर की सतह जो है यह समुद्र की सतह के समीप है। इसका मतलब ये क्या कहलाती हैं? Coral reef. तो ये coral reef की परिभाषा हो गई। Coral reef मुख्य रूप से चूने के पत्थर का एक टीला है या एक छोटी पहाड़ी है जिसकी ऊपरी सतह समुद्र की सतह के समीप होती है और यह मुख्य रूप से कॉरल्स के द्वारा स्रावित कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है। लाखों करोड़ों की संख्या में ये कॉरल्स जो हैं वो एक कॉलोनी में उपस्थित होते हैं। ये मरते जाते हैं और कैल्शियम कार्बोनेट का जो इनका कंकाल है वो ठोस होता जाता है और इसके ऊपर और जो है कॉरल डेवलप करते रहते हैं। इस तरह से पूरी इनकी एक कॉलोनी बन जाती है और एक पहाड़ जैसी संरचना या एक टीले जैसी संरचना बन जाती है इस कैल्शियम कार्बोनेट की, जो कि कॉरल के द्वारा सिक्रीट किया जाता है। तो ये हो गई इसकी डेफिनेशन।
अब हम लेते हैं इसका डिस्ट्रीब्यूशन। जैसा कि हमने पहले पढ़ा, ऑप्टिमम टेम्परेचर जिसमें कॉरल जो है अच्छी तरह से ग्रोथ कर सकता है या मल्टीप्लाई कर सकता है, तो वो होता है 20 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस। और कहाँ पर? समुद्र में। तो प्रवाल जो है महासागरों के उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ जल का तापमान 20 डिग्री से 30 डिग्री सेल्सियस तक होता है, और इसमें भी बेस्ट होता है 22 डिग्री सेल्सियस के आसपास में। जहाँ पानी साफ हो, जहाँ ऑक्सीजन युक्त जल हो, यानी गंदा पानी नहीं हो, और छिछले पानी में जहाँ तक क्या पहुँच सकती हूँ, प्रकाश की किरणें पहुँचती हूँ, क्योंकि हमने पढ़ा they are they live with symbiotic relationship with seaweeds, ठीक है। तो अब हम लेते हैं इसका मतलब प्रवाल भित्तियों का निर्माण करने वाले प्रवाल। प्रवाल भित्तियों का निर्माण करने वाले प्रवाल कहाँ पाए जाते हैं? यह जैसे पृथ्वी है तो पृथ्वी का जो भूमध्य रेखा है, इस भूमध्य रेखा से 30 डिग्री अक्षांश तक, 30 डिग्री अक्षांश तक दोनों तरफ के क्षेत्र जो है, तो यहाँ पर ही कॉरल्स जो है इनका विकास होता है, और तो इसका मतलब यहाँ पर ही प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। अतः ये प्रवाल कहाँ पाए जाते हैं, कहाँ तक सीमित है? अटलांटिक, प्रशांत महासागर और हिंद महासागर तक सीमित है। कहाँ पर? हम वापस ले लेते हैं, अटलांटिक, प्रशांत महासागर और हिंद महासागर, जो कि जो कि भूमध्य रेखा के 30 डिग्री अक्षांश तक है, तो यहाँ पर दोनों तरफ 30 डिग्री अक्षांश तक फैले हुए हैं, तो यहाँ पर जो है प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। हम हम कुछ उदाहरण ले लेते हैं। कई स्थानों पर इन प्रवालों के द्वीप भी पाए जाते हैं, जैसे प्रशांत महासागर में इन प्रवालों के द्वारा जो द्वीप बने हैं वो है पीजी का द्वीप, बहामा का द्वीप और बरमुडा द्वीप। ऑस्ट्रेलिया में खासतौर से उत्तरी पैसिफिक किनारे पर ग्रेट बैरियर रीफ इन्हीं के द्वारा बनाई गई है। इसी तरह से मरीना द्वीप भी प्रवाल के बने हैं। और भारत का अगर हम एग्जाम्पल लें तो भारत के चारों तरफ कच्छ की खाड़ी में ओखा बंदरगाह इन प्रवाल के द्वारा बनी है। द्वारका और मन्नार की खाड़ी में रामेश्वरम में प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं प्रवाल भित्तियों के द्वारा बने गए द्वीपों की। अब हम लेते हैं types of coral reefs. Major तीन प्रकार की coral reefs या प्रवाल भित्तियाँ होती हैं, fringing reefs, barrier reefs and atolls. Fringing यानी झालर, ठीक है। तो फ्रिंजिंग रीफ का एग्जाम्पल है जैसे अंडमान निकोबार आइलैंड है, ये फ्रिंजिंग रीफ का एग्जाम्पल है। बैरियर रीफ का एग्जाम्पल है ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला ग्रेट बैरियर रीफ, और अटोल का एग्जाम्पल है लक्षद्वीप में जो है अटोल प्रवाल पाए जाते हैं।
अब हम इन तीनों की स्टडी करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं फ्रिंजिंग रीफ, ठीक है, झालरदार प्रवाल। यहाँ आप देख रहे हो ये समुद्र बनाया गया है और यहाँ पर ये एक आइलैंड है और इस आइलैंड के एकदम अटैच्ड, यानी लगभग इससे एकदम जुड़ा हुआ जो प्रवाल है, तो इस तरह का यदि प्रवाल है तो उसको क्या कहेंगे? फ्रिंजिंग रीफ, ठीक है, जो इस आइलैंड के चारों तरफ झालर जैसी संरचना बना रहा है। तो फ्रिंजिंग रीफ जो है इसके बारे में हम स्टेप बाय स्टेप लेते हैं। किसी ज्वालामुखी द्वीप या महासागर के तट के निकट, ये तट है जैसे, और इसके निकट जो है छिछले पानी में पाया जाता है और इन्हें तटीय भित्ति, क्योंकि ये इस तट के निकट है इसलिए इसने तटीय भित्तियाँ या शोर रीफ भी कहते हैं। ये सबसे सिंपलेस्ट प्रकार की प्रवाल भित्ति होती है। यह इनकी चौड़ाई कम होती है और इनकी चौड़ाई कम होती है, यहाँ जैसे डायग्राम में दिया है लगभग 400 मीटर चौड़े हैं। ये इसकी चौड़ाई लगभग कितनी है? 400 मीटर चौड़ी है। इसमें ये जो बाहर की तरफ वाला किनारा है, जो समुद्र की साइड में का जो किनारा है, ये किनारा इसका फ्रंट या एज कहलाता है, जो लगभग 20 से 40 मीटर चौड़ा होता है। ये वो भाग है जहाँ पर प्रवाल जो या कॉरल जो है इनका मल्टीप्लिकेशन रेट अधिक होता है, ठीक है। इसी लाइन को हम यहाँ देखते हैं। प्रवाल भित्ति का सक्रिय भाग समुद्र की तरफ का होता है, जिसे फ्रंट भी कहते हैं, और यह क्षेत्र 20 से 40 मीटर चौड़ा होता है। इस प्रकार की प्रवाल भित्तियाँ कहाँ पाई जाती हैं? सामान्यतः ईस्ट इंडीज में पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये डायग्राम हमें याद रखना है और इससे हम इसका पूरा एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब हम लेते हैं सेकेंड टाइप, बैरियर रीफ। यहाँ आप देखो इसमें और फ्रिंजिंग रीफ में क्या अंतर है। बैरियर रीफ में जैसे ये आइलैंड है, कोई द्वीप है या ज्वालामुखी है, और ये है coral reef, लेकिन coral reef एकदम इस आइलैंड से अटैच नहीं है, थोड़ी दूरी पर है, थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन कर रखा है, है ना, थोड़ी दूरी के ऊपर बाउंड्री बना रही है, तो इसको क्या कहेंगे? बैरियर रीफ। और इसके अंदर जो आइलैंड है, हम देख रहे हैं आइलैंड और coral reef के बीच में जो जल है, जो समुद्री जल है, ये यहाँ पर इस बाउंड्री के द्वारा बंध गया ये जो है जल अंदर, तो इस वाले भाग को, इस वाले भाग को कहते हैं लेग्यून, ठीक है। और यहाँ पर बैरियर भित्ति में लेग्यून जो है लगभग 800 मीटर से लेकर 16 किलोमीटर तक की जो है दूरी के होते हैं। अब हम इसको यहाँ पढ़ लेते हैं। ये भित्तियाँ झालरदार भित्तियों के समान ही होती हैं, किंतु तट से अधिक दूरी पर होती हैं। ये तट है जैसे, तो इससे एक दूरी बना रखी है, एक बहुत ज़्यादा करीब नहीं है। बैरियर रीफ तथा मुख्य भूमि के बीच लगभग, ये बैरियर रीफ है और ये मुख्य भूमि है, इसके बीच लगभग 800 मीटर से 16 किलोमीटर तक का लवणीय जल जो भरा हुआ है, इस जल को कहते हैं लेग्यून। ठीक है, इस लेग्यून की गहराई लगभग कितनी होती है? 10 से 50 फैदम गहरा होता है यह लेग्यून, और इस लेग्यून में जलयान चल सकते हैं, क्योंकि एक काफ़ी दूरी है इसमें, जलयान चल सकते हैं। इन भित्तियों के भीतरी तट पर वृद्धि धीमी होती है। यहाँ हम देखें भीतरी तट पर, या अंदर की साइड में तो वृद्धि धीमी होती है और बाहर की साइड में वृद्धि अधिक होती है। ठीक है, तो बाहरी किनारे पर वृद्धि तेजी से होती है, भीतरी किनारे पर वृद्धि धीमी होती है। इनके किनारे पर 40 से 50 मीटर की गहराई तक तो हल्की ढलान होती है, लेकिन बाद में खड़ी ढलान होती है। हम यहाँ वापस डायग्राम पर अगर आते हैं, यहाँ बाहर की तरफ जो ढलान है, तो शुरू में 40 से लेकर 50 मीटर की ढलान तो हल्की ढलान है, लेकिन उसके बाद खड़ी ढलान है नीचे की साइड में। बैरियर रीफ द्वीप के चारों तरफ पाई जाती है, परंतु कई स्थानों पर बीच-बीच में से रास्ते पाए जाते हैं और ये रास्ते इतने चौड़े होते हैं कि जहाँ से जहाज जो है ये बैरियर भित्ति तथा मुख्य भूमि के बीच उपस्थित जो लेग्यून है इसमें आ सकती है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ये यहाँ तो मैंने कंटिन्यू एक लाइन बना दी बैरियर रीफ की, लेकिन कहीं-कहीं पर यहाँ बीच में खाली जगह भी होती है। खाली जगह मतलब ये प्रवाल भित्ति नहीं है, तो ये इतनी चौड़ी होती है कि कोई जहाज बाहर से इस लेग्यून के जो रास्ता बना हुआ है यहाँ से होते हुए लेग्यून में भी आ सकती है। ठीक है, फिर हम आते हैं यहाँ से आप दे, वापस देखो, बैरियर रीफ द्वीप के चारों तरफ पाई जाती है, परंतु कई स्थानों पर बीच-बीच में रास्ते पाए जाते हैं जिनसे जहाज बैरियर भित्ति तथा मुख्य भूमि के बीच में जो लेग्यून है इसमें आ सकते हैं और कभी-कभी ये भित्तियां जहाज़ों को क्षति भी पहुंचा सकती हैं। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है बैरियर रीफ का Great Barrier Reef of Australia. Australia की जो ग्रेट बैरियर रीफ है ये इसकी लंबाई लगभग 2000 किलोमीटर है, इसकी लंबाई लगभग 2000 किलोमीटर है और मुख्य भूमि से यह लगभग 15 से 15 से 2500 किलोमीटर तक की दूरी पर स्थित है। और इसके तथा मुख्य भूमि के बीच में जो लेग्यून है उसकी गहराई है 70 मीटर। ठीक है, तो ये इसका हो गया एग्जाम्पल।
अब हम लेते हैं थर्ड टाइप अटोल्स। अटोल्स यहाँ पर आप देखो, ये इसका डायग्राम पहले आप ध्यान में रखो। यहाँ बीच में कोई द्वीप या बीच में कोई ज्वालामुखी नहीं है, तो यहाँ के जो द्वीप या ज्वालामुखी है ये सबमर्ज्ड है, यानी नीचे डूबे हुए हैं, यहाँ सामने नहीं है। तो यहाँ यह सर्कुलर शेप में, ये वृत्ताकार आकृति में या घोड़े की नाल की आकृति में ये जो है रीफ्स, coral reefs उपस्थित हैं, ठीक है। और बीच में क्या नहीं है, यहाँ पर कोई द्वीप या कोई ज्वालामुखी नहीं है। तो अटोल को हम कैसे बताएंगे? अटोल जो है बैरियर रीफ की तरह ही होती है, किंतु ये किसी द्वीप के चारों तरफ नहीं घेरती है, बल्कि लेग्यून को चारों तरफ घेर रही है, यानी बीच में पानी ही है केवल, कोई द्वीप नहीं है। ये भित्तियाँ एक वृत्त के तरह या घोड़े की नाल की आकृति की होती हैं, ये वृत्त की तरह हो गई या घोड़े के नाल की आकृति की तरह होती हैं। इनके बीच में जो लेग्यून है, यह लेग्यून का व्यास जो है सत्तर से नब्बे किलोमीटर तक का होता है और इस लेग्यून की गहराई जो है ये बीस से नब्बे मीटर गहरा होता है। चारों तरफ से, जैसे यहाँ पर तो क्या बताया है, बीच बीच में से जलमार्ग के लिए जगह है, ये बीच बीच में से जलमार्ग के लिए जगह है, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि चारों तरफ से ये पानी को घेरे रहती है या लेग्यून को घेरे रहती है, बीच में ये स्पेस या जलमार्ग नहीं होता है। और अटोल ऑफ बिकनी जो इसका एग्जाम्पल है, अटोल ऑफ बिकनी वो जो है प्रवाल भित्तियाँ हैं जहाँ पर हाइड्रोजन और परमाणु बम का परीक्षण के लिए ये जगह प्रसिद्ध है। इनके, इसके लेग्यून का क्षेत्रफल छः सौ वर्ग किलोमीटर है। तो ये तीन एग्जाम्पल हो गए टाइप्स के, फ्रिंजिंग रीफ, बैरियर रीफ, ये बैरियर रीफ है, ये फ्रिंजिंग रीफ है और ये अटोल है। तो ये क्या हो गए, three types of coral reefs. अब यहाँ इसमें देखो आप, ये है फ्रिंजिंग रीफ और अटोल रीफ भारत में कहाँ कहाँ पर है। जैसा कि यहाँ बता रखा है, ये जो कलर है गुलाबी कलर, ये बता रहा है फ्रिंजिंग रीफ, तो ये है गल्फ ऑफ कच्छ, ठीक है, यहाँ पर। और मुंबई और गोवा इस कोस्टल एरिया पर भूमि से अड़ी हुई है ना ये। इसी तरह से अंडमान आइलैंड और निकोबार आइलैंड में ये गुलाबी कलर की जो भूमि को घेरे हुए हैं। इसी तरह से श्रीलंका और भारत के बीच में ये जो है गल्फ ऑफ मनार, तो ये एग्जाम्पल है किसके, फ्रिंजिंग रीफ के, ठीक है। और ये येलो कलर का जो बता रखा है लक्षद्वीप आइलैंड, ये किसका एग्जाम्पल है, अटोल रीफ का। तो अटोल रीफ में हमने क्या बताया था, बीच में द्वीप नहीं दिख रहा है या बीच में कोई भूमि नहीं दिख रही है, इसने सीधा लेग्यून के चारों तरफ उपस्थित है ये प्रवाल भित्ति, तो ये है लक्षद्वीप। तो ये भारत में पाए जाने वाली जो है रीफ के एग्जाम्पल हैं। अब हम ले, ये है एग्जाम्पल किसका? बैरियर रीफ का, ग्रेट बैरियर रीफ। ये ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में है ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है। अब यहाँ हम लेते हैं coral reef and ecosystem service. ये अपने आप में एक इकोसिस्टम का बेस्ट एग्जाम्पल है। coral reef अपने आप में कंप्लीट इकोसिस्टम बना रहा है। यहाँ हम इसको हाईलाइट करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ देखो, इसमें coral reef acts as homes and nurseries for 25% of marine life, though they cover less than 1% of the ocean floor. हालांकि यह केवल एक परसेंट से भी कम क्षेत्रफल को घेर रही हैं समुद्र में, लेकिन फिर भी इनके अंदर पाई जाने वाली जो स्पीशीज़ हैं, जो जिन्हें इनमें आवास मिलता है, वो लगभग दो लाख पचास हज़ार स्पीशीज़ जो हैं उनको यहाँ पर आवास मिलता है। और including more than four thousand species of fish and seven hundred species of corals, जिनमें लगभग चार हज़ार प्रजातियाँ के अलग अलग फिशेस और सात सौ स्पीशीज़ जो हैं कॉरल्स की इनमें पाई जाती हैं। इस तरह से ये क्या प्रोवाइड कर रहा है? हैबिटाट प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। And many coral reef species have yet to be discovered, और अभी भी कई coral reef स्पीशीज़ जो हैं उसका डिस्कवर चल रहा है। तो इस तरह से केवल एक परसेंट से भी कम क्षेत्रफल ये ओशियन में है, लेकिन इसके अंदर आवास जो है ये 25% मैराइन लाइफ को क्या करती हैं, होम या आवास प्रोवाइड करती हैं। फिर हम लेते हैं food and fishing. Coral reef sustain the fish and shell fish populations that provide protein for one billion people. इसके अंदर coral reef के अंदर जैसा भी हमने बताया कि 25% मैराइन लाइफ जो है इनको हैबिटाट मिल रहा है यहाँ पर, तो यहाँ coral reef जो है इनसे फिशेस जो प्रोवाइड हो रही हैं तो उनसे provide protein for one billion people, यानी एक बिलियन लोगों के लिए यहाँ से क्या मिल रहा है, फिश मिल रही हैं जिसे वो भोजन के रूप में काम में लेते हैं। Reef are nurseries for many commercially valuable species, और इस तरह से ये जो रीफ हैं ये कई प्रकार की कॉमर्शियल वैल्यूएबल स्पीशीज़ के लिए नर्सरी का काम करती हैं, ठीक है। फिर हम लेते हैं कोस्टल प्रोटेक्शन। अपने आप में ये जो रीफ है ये क्या करती है, जो तूफान है, वेव्स हैं, है ना, तो उन वेव्स से भूमि को बचाती हैं। Coral reef act as natural wave barrier that protect coastal communities and beaches from storm damage. तो ताकि उसका जो किनारा है, समुद्र का किनारा या जो द्वीप का किनारा है, उस द्वीप के किनारे को प्रोटेक्ट करने का काम ये करती है। नेचुरल बैरियर की तरह ये कार्य करती हैं। इसी तरह से मेडिसिन में कैसे उपयोगिता है इसकी? coral reef में पाई जाने वाली कई ऐसी स्पीशीज़ हैं जिन स्पीशीज़ से विशेष प्रकार के केमिकल्स प्राप्त होते हैं और इन केमिकल्स को कई सीरियस डिजीज़ेस के क्योर करने के लिए दवाइयाँ बनाने के काम में इनको लिया जाता है। जैसे यहाँ पर है, more than half of all new cancer drug research is focusing on marine organisms. ये समुद्री जीव हैं, तो समुद्री जीव में कई तरह की जैसे कैंसर ड्रग्स, कैंसर को ट्रीट करने के लिए जो दवाइयाँ हैं या और भी कई प्रकार के जो मेडिकल कंपाउंड्स हैं, ये यहाँ से प्राप्त किए जा रहे हैं उन स्पीशीज़ से जो कि coral reef में उपस्थित हैं। फिर हम लेते हैं tourism and recreation. Coral reef attracts millions of tourist every year. समुद्र में जो समुद्र में जो टूरिज्म है, घूमने के लिए जाते हैं जो पर्यटक, तो वो पर्यटक केवल इन coral रीफ्स को देखने के लिए गोताखोरी सीखते हैं। और जो है यहाँ आप देख रहे हो डायग्राम में, ये गोताखोरी सीखते हैं और ये जो है coral reef देखते हैं। तो इस तरह से जो है ये क्या है, इकोनॉमिक सोर्स भी है। समुद्र और समुद्र के पास में जो रहने वाले लोग हैं तो उन लोगों के लिए ये एक इकोनॉमिक सोर्स है, ठीक है। तो coral reef attract million of tourist every year, bringing important income to coral reef communities. Some countries derive more than half of their gross national products from coral reef industries. और वो जो समुद्र के पास में जो एरिया है तो उन लोगों के लिए इनकम का ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट सोर्स है, ठीक है। तो ये हो गया coral reef ecosystem services. अब हम लेते हैं यहाँ पर मैराइन कॉरल ब्लीचिंग। ब्लीच मतलब होता है कलर फेड होना, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख रहे हो ये coral reef कितना ही कलरफुल लुक दे रहा है, ग्रीन, पिंक और ब्लू, ब्राउन, पर्पल। ये, पर ये जो कलर है ये कलर वास्तव में पॉलिप्स का नहीं है। ये जो कलर है ये किसका बताया था आप लोगों को, जो इनके साथ में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहने वाले जो प्लांट्स हैं, है ना, तो उन प्लांट्स का ये कलर है। सी वीड्स जो हैं उनका ये कलर है। तो अगर इन अगर क्या होगा, टेम्परेचर पानी का बहुत ज़्यादा हो जाएगा या पानी दूषित हो जाएगा या पानी में ऑक्सीजन लेवल जो है वो कम या ज़्यादा हो जाएगा, तो उससे क्या होगा कि ये जो प्लांट्स हैं, ये प्लांट्स जो हैं, ये प्लांट कॉरल जो हैं ये प्लांट्स को अपने में से रिमूव कर देंगे, या हम कह सकते हैं कि प्लांट्स जो है वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे, सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो ऐसी स्थिति में ये प्लांट्स जो है ये इन कॉरल्स में से निकाल दिए जाते हैं। तो ये कॉरल क्या हो जाएंगे, ऐसे में ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे या कलरलेस हो जाएंगे। तो इस स्थिति को कहते हैं कॉरल ब्लीचिंग। तो कॉरल ब्लीचिंग वास्तव में किससे संबंधित है? पॉल्यूशन अगर हो जाता है समुद्र में, अगर पॉल्यूशन हो जाता है और उस पॉल्यूशन में ये जो प्लांट्स जो इनके साथ में सिम्बायोटिक एसोसिएशन में रह रहे हैं ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते हैं, तो ऐसी स्थिति में कॉरल जो है उनसे ये प्लांट्स रिमूव हो जाते हैं और कॉरल जो है ये कलरलेस हो जाते हैं। और अगर लंबे समय तक इनको इन प्लांट्स नहीं मिले तो ये जो है ये अपने आप को रिकवर भी नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो हम इसको स्टेप बाय स्टेप लेते हैं। पहला क्या है, corals establish symbiotic relationship with the type of seaweeds that lives in them and determines their color. पहला ही पॉइंट यही है, कॉरल्स जो है, कॉरल तो एनिमल है, है ना, सीलेंट्रेट में एंथोजोआ के सदस्य हैं खासतौर से, जो पॉलिप अवस्था में हैं, स्थानबद्ध हैं। तो कॉरल सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रह रहे हैं सीवीड्स के साथ में, और सीवीड्स के कारण इनमें कलर आ रहा है। सेकेंड पॉइंट हम क्या लेते हैं यहाँ पर, these types of seaweeds undergo photosynthesis with nitrogen, phosphorus and metabolic toxins excreted by corals. Corals जो, कॉरल्स जो नाइट्रोजन, फास्फोरस और मेटाबॉलिक टॉक्सिन्स एक्सक्रीट करते हैं उनको यूज़ किया जाता है सीवीड्स के द्वारा अपने फोटोसिंथेसिस के लिए। ठीक है, और बदले में और जो है सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट, बदले में ऑक्सीजन जो प्लांट्स के द्वारा दी जाती है फोटोसिंथेसिस के कारण, तो उस ऑक्सीजन को यूज़ किया जाता है कॉरल्स के द्वारा फॉर their growth. तो इस तरह से प्लांट्स और एनिमल्स, प्लांट्स और एनिमल्स यानी कॉरल और प्लांट्स के बीच में क्या हो गया, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हम यहाँ पर देखते हैं टेम्परेचर चेंजेस। अगर तापमान में बहुत ज़्यादा परिवर्तन आता है, इतना परिवर्तन जिससे कि coral to expel the seaweeds from the colony, बहुत कम या बहुत ज़्यादा, स्पेशली जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है, जैसे ग्लोबल वार्मिंग है या प्रदूषण ज़्यादा है, तो ऐसे टाइम पर ये जो कॉरल्स हैं ये इन सीवीड्स को अपनी कॉलोनी से बाहर निकाल देते हैं। ठीक है, तो उसका परिणाम क्या होगा, The loss of seaweeds, seaweeds बाहर निकाल दिए, जिसके कारण से कॉरल्स कलरलेस हो जाएँगे। And leaves it's more susceptible to disease, और अब कॉरल में डिजीज़ होने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि इनको ये अच्छी तरह से ग्रोथ तब कर रहे थे जब इनको सीवीड से ऑक्सीजन मिल रहा था, ठीक है। और the coral bleached and devoid of seaweed eventually die, और ऐसे कॉरल जो ब्लीच हो चुके हैं, यानी जिनमें से सीवीड्स को निकाल दिया गया है, कलरलेस हो गए हैं और अब इनमें सीवीड नहीं है, वो अंततः, अंततः क्या हो सकते हैं, मर सकते हैं। इस तरह से इस प्रक्रिया को क्या कहेंगे, ब्लीचिंग, कॉरल ब्लीचिंग, ठीक है। अब हम लेते हैं यहाँ पर आर्थिक महत्व, economic importance of coral reef. Economic importance में जैसे अभी हमने बताया ये बहुत ही क्या है, कलरफुल है और इनका कॉमन नेम इनको मूँगा भी कहते हैं। तो कुछ प्रवालों का उपयोग आभूषणों के निर्माण में किया जाता है, यानी ज्वेलरी उद्योग में किया जाता है, जैसे अंगूठी बनाते हैं या नग बनाते हैं ना, तो उसके लिए, ठीक है। तो इसी तरह से प्रतिवर्ष काफ़ी मात्रा में कीमती प्रवालों का व्यापार किया जाता है और इसे दूर-दूर के देशों में भेजा जाता है। तो एक उपयोगिता हो गई ज्वेलरी उद्योग में, ठीक है। दूसरी उपयोगिता क्या है, जहाँ पर प्रवाल भित्तियाँ हैं इसका मतलब वहाँ पर पेट्रोलियम भंडार उपस्थित होंगे। तो प्रवाल भित्ति किस चीज़ का संकेत करती है, पेट्रोलियम भित्ति की उपस्थिति का संकेत करती है। इसका मतलब पेट्रोलियम उद्योग के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर हम लेते हैं यहाँ पर, यहाँ आ जाते हैं प्रवाल भित्तियाँ अनेक पौधों और जंतुओं, अनेक पौधों और जंतुओं जैसे स्पॉन्ज है, एनालिड्स है, मोलस्का है, इकाइनोडर्मेटा है, मछलियाँ हैं आदि के लिए आवास स्थान उपलब्ध कराती है। यही नहीं, कुछ प्रवाल भित्तियाँ तो मनुष्य द्वारा, मनुष्य द्वारा भी आवास के लिए प्रयुक्त की जाती हैं। ये जो अभी हमने बताया इनके द्वारा ही आइलैंड बन रहे हैं, तो उन आइलैंड पर जो है मनुष्य की बस्तियाँ भी जो है रह सकती हैं। इसके अलावा प्रवाल भित्तियों से शिल्पकला और इमारती पत्थर, शिल्पकला और इमारती पत्थर, क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट का पत्थर है ये और मजबूत है, तो ये प्राप्त किया जाता है। और विभिन्न रंगों के जो प्रवाल हैं इनका उपयोग सजावट के लिए यानी डेकोरेशन के लिए भी किया जाता है। तो ये हो गया economic importance of coral reef. इस तरह से हमने अपने इस टॉपिक में काफ़ी चीज़ें कवर करी हैं। सबसे पहला हमने लिया कि प्रवाल होते क्या हैं, प्रवाल होते क्या हैं। उसके बाद में प्रवाल भित्ति की परिभाषा, प्रवाल भित्ति के टाइप, टाइप हो गए। फिर भारत में प्रवाल भित्तियाँ कहाँ कहाँ पर हैं, कौन सी हैं, ऑस्ट्रेलिया की ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में, then coral reef की इकोसिस्टम सर्विस, ठीक है, ये अपने आप में पूरा सी वाटर इकोसिस्टम है, तो ये सी वाटर इकोसिस्टम है किस तरह से है वो बताया हमने। फिर कोरल ब्लीचिंग के बारे में हमने बताया और economic importance of coral reef. इस तरह से यह टॉपिक कंप्लीट होता है। Thank you.